ओके गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट गिट, कि गिट कैसे इंस्टॉल करते हैं और गिट क्या है। ठीक है, गिट का कंसेप्ट समझ लेंगे कि क्या कंसेप्ट है और गिट को कैसे इंस्टॉल करते हैं सिंपल से। तो अगर आप क्लाउड कंप्यूटिंग में अपना कैरियर बना रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। क्लाउड कंप्यूटिंग में कैरियर बना रहे हो तो कोई ना कोई एक क्लाउड सीखना ज़रूरी है। ठीक है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ आपको कि एक क्लाउड सीखना कोई ना कोई बहुत ज़रूरी है। कैसे? आ, या तो AWS सीख लो या एज्योर सीख लो या GCP सीख लो, तीनों काफ़ी पॉपुलर हैं, तीनों काफ़ी अच्छे हैं, तीनों में रिक्वायरमेंट भी ठीक ठाक है। ठीक है, लेकिन उसके साथ में जो एक कॉमन पार्ट रहता है वो हमेशा ये वाला पार्ट हमेशा कॉमन रहता है। तो आज की वीडियो में देखेंगे कि गिट कैसे इंस्टॉल करते हैं, और अगर आपको ये डाउट है कि गिट किस तरीके से काम करता है या कंसेप्ट आज तक समझ में नहीं आया, क्योंकि जब मैं भी ट्रेनिंग ले रहा था तो मुझे भी समझ में नहीं आता था कि गिट यार काम कैसे करता है। सारी चीज़ें समझ में आ रही थी गिट में कि गिट किस तरीके से काम करता है, वर्जनिंग क्या होती है, या मतलब आप कह सकते हो कि वर्जनिंग मेंटेन कर रहा है लेकिन ब्रांचेज बन रही हैं वहाँ पे मर्ज कर रहे हो, सब चीज़ें समझ में आती हैं, लेकिन ये नहीं समझ में आता कि एक्चुअली प्रैक्टिकल यूज़ क्या है। तो सबसे बढ़िया प्रैक्टिकल यूज़ बताऊंगा और कैसे इंस्टॉल करते हैं ये बताऊंगा। ठीक है, तो टॉपिक पसंद आया, अगर आपका ये वीडियो काम का है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दो आ, कि ये वीडियो आपको पसंद आया या टॉपिक आपके काम का है। ठीक है, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो और इस वीडियो को एक लाइक they दो। चलो टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधे स्टार्ट करते हैं गिट वर्जनिंग। तो गिट की जो है सबसे पहली चीज़ क्या है, गिट वर्जनिंग के लिए यूज़ होता है। अब वर्जनिंग कैसे यूज़ होती है ये बताता हूँ। गिट के अंदर बनती हैं रिपोजिटरीज, समझे। तो एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, मान लो कोई भी एक्स वाई जेड फ्लिपकार्ट का प्रोजेक्ट है, ठीक है, उसके अंदर अब आप उसके अंदर कोड मेंटेन कर सकते हो और उस कोड को कैसे कर सकते हो, लिंक कर सकते हो एक सी आई सी डी पाइपलाइन के थ्रू, जिसको बोलते हैं हम जेंकिंस। ठीक, तो अब आपने कभी कभी क्या होता है कि आपने अपना नया कुछ कोड लिखा, ठीक है, अब उसको आपने अपडेट कर दिया। ठीक है जी, मान लो आपका एक फीचर था रेल टिकट बुकिंग का, I R C T C का ऐप थी, उसके अंदर पहले रेल टिकट बुक हो रही थी। अब आपने नया कोड लिखा, उसके अंदर वर्जन टू करा और वहाँ पे आपका होटल बुकिंग भी कर दिया। ठीक है जी, अभी आपका बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक बहुत बढ़िया चल रहा है, फर्स्ट क्लास चल रहा है, तो कोई दिक्कत है ही नहीं। लेकिन अगर कोई दिक्कत आती है तो गिट क्या सबसे बढ़िया काम करता है, गिट सबसे बढ़िया काम ये करता है कि आप उसके पीछे बैक वर्जन पे जा सकते हो, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सीधे अपना पीछे वर्जन बताओ और उस वर्जन पे जाके कमिट मार दो, तो वो जो कोड है आपका वो पुराने वाले वर्जन के साथ में अपडेट हो जाएगा। ठीक है, यानी पुराने वाले कोड के साथ में अपडेट हो जाएगा। बात समझ में आई? अगर समझ में आई तो मुझको बताना। ठीक है, तो ये एक website होती है github डॉट कॉम। इस github पे जाओगे तो github के अंदर आप ये रिपोजिटरीज बना लेते हो। इस repository के अंदर जैसे मैंने एक Cloud Learning की repository बना ली, ठीक है, तो इसे कहते हैं repository. अब इसके अंदर मैं कोई भी फाइल बना रहा हूँ ना, वो फाइल ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक वर्जन उसका मेंटेन होगा। ठीक है, और अगर मुझे कभी भी पुराने वाले वर्जन पे जाना है तो मैं कभी भी ईजिली वहाँ पे जा सकता हूँ। तो ये काम है गिट का। और github के अंदर आप जाके एक repository बना सकते हो।
तो फ्लिपकार्ट का कोई वर्जन आया, अमेजन कोई वर्जन आया, कभी भी आप देखते हो तो वो पीछे वर्जन पे रोल आउट कर जाते। कैसे कर जाते हैं? वो सिर्फ इसी वजह से कर पाते हैं क्योंकि वर्जनिंग जो है वहाँ पे ऑटोमेटिकली मेंटेन हो रही है। तो नया कोड किया, अब आपके कोड में कुछ गलत हो गया, गड़बड़ हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, पीछे आपका मेंटेन कर रहा है ना गिट, तो बहुत ही अच्छे टूल है, बहुत ही अच्छे काम की चीज़ है, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम सिंपली ये देखते हैं कि कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, repository यूज़ करने के लिए क्या है, github डॉट कॉम, यहाँ पे जाके एक repository बना दो और यहाँ पे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे गए, Cloud Learning के नाम से मैंने एक repository बनाई है, इसके अंदर आप बना सकते हो। इसके बाद अगर कोई नया repository बनाना तो वो भी आप अपनी एज़ पर द रिक्वायरमेंट बना सकते हो। तो ये मैं यहाँ पे ऑनर हूँ और मैं अपने यहाँ पे repository जो भी बनाना चाहता हूँ वो बना सकता हूँ। उसको पब्लिक या प्राइवेट रखना, पब्लिक मतलब बाकी सब पब्लिक के लिए विजिबल है और वो डाउनलोड कर सकते हैं कोई भी कोड लोकल पे। अच्छा, एक और फ़ायदा होता है कि लोकल पे डाउनलोड करो कोड और उसके बाद उसको कमिट कर दो। तो लोकल पे डाउनलोड करो, जो भी आपको कोड में अपडेट करना है वो चेंज करो लोकली और उसको अपने एंड पे चेक कर लो। जब आपको लगे फाइनल हो गया तो कमिट कर दो। तो कमिट करने पे जो नया कोड है वो आपका कमिट हो जाएगा github पे, मतलब मास्टर पे, ठीक है, या आपकी जो भी प्राइवेट repository है वहाँ पर, ठीक। और उस repository में जैसे ही अपडेट हुआ, इस गिट को कर दिया किसके साथ, जेंकिंस की पाइपलाइन के साथ में। तो जेंकिंस की पाइपलाइन ने जैसे ही अपडेट किया तो यानी कोड के अंदर, यानी कोड मतलब जैसे मान लो अगर AWS के Cloud के साथ इंटीग्रेट है या एज्योर के Cloud के साथ इंटीग्रेट, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे वो अपडेट हो जाएगा, ठीक है। और वो कोड जैसे ही रन हुआ तो वहाँ पे इंफ्रा ऑटोमेटिकली नए कोड के हिसाब से रन हो जाएगा। अब मान लो कोई दिक्कत हो गई तो कुछ नहीं करना, पीछे वाले बैक वर्जन पे जाओ गिट में, वहाँ पे उसको कमिट कर दो पुराने वाले पे, तो वो पुराने वाला कोड अपडेट हो जाएगा। तो कहीं भी आपका लॉस नहीं है इसमें, है ना। तो इस तरीके से ये वर्जनिंग आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। स्टिल अगर कोई डाउट है मुझे कमेंट सेक्शन में बोलो, मैं बता दूँगा आपको, ठीक है। अब आ जाओ, इंस्टॉल करना है तो कैसे करना है, तो github समझ में आ गया। अब गिट की गिट डॉट कॉम नहीं है, मैं हमेशा ये रहता है कि गिट कॉम है, तो यहाँ पे एक डाउट है, तो यहाँ पे क्या है git dot S C M dot com है। तो इस पर जाके आप software को डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ जाइए, यहाँ पे डाउनलोड करो जो भी आपका लेटेस्ट वर्जन है। ये windows के लिए है, आप जो भी डाउनलोड करना चाहते हो जिसका भी वर्जन, वहाँ पे आपको मिलेगा। डाउनलोड का ऑप्शन होगा, देखो ये रहा डाउनलोड का ऑप्शन। लिनक्स के लिए चाहते हो तो लिनक्स डाउनलोड हो जाएगा, windows और मैक किसी के लिए भी आप चाहिए तो आपको वहाँ से डाउनलोड हो जाएगा, ठीक। और, और मुझे हाँ, तो अब ये डाउनलोड हो गया। तो मेरे पास क्या है, मैंने ये डाउनलोड किया हुआ था ऑलरेडी, तो इसलिए मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। अगर आप देखोगे तो ये मेरे पास ऑलरेडी है, तो मैं इसको यहाँ पे डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सीधे डायरेक्ट अपने डाउनलोड फोल्डर में जाता हूँ और डाउनलोड में जाने के बाद मैं ये गिट को रन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने रन किया, रन करने के बाद simply next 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 installation है, next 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 next, ठीक है। सिंपली आप इंस्टॉल करते जाओ, इंस्टॉलेशन हो जाएगा। ठीक है, लॉन्च हो गया, यहाँ पे इंस्टॉल हो गया, तो इसको लॉन्च कर देते हैं। तो ये तरीका है आपका सिंपली इंस्टॉल होने का, बहुत सिंपली बढ़िया तरीके से लॉन्च हो जाता है। इसको कंट्रोल के साथ माउस स्क्रॉल करोगे तो बड़ा भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके का गिट कंसोल आता है। और कभी भी गिट इनिशिएट करना हो तो क्या हो, आपको पहले इसमें सारी लाइनक्स की कमांड चल जाएंगी आपकी, ठीक है। और इसमें आपको देखना है कि अभी आप कहाँ पर हो, तो देखो मैं प्रशांत फोल्डर के अंदर हूँ, तो अगर मुझे जाना है सी ड्राइव पे तो मैं अब सी पे आ गया, तो ये सारे मेरे सी के फोल्डर भी डेटा आ गया है ना। तो इस तरीके से आप किसी भी डायरेक्टरी में जा सकते हो। अब देखो सबसे बढ़िया तरीका ये तो हो गया आपका इस तरीके से। और कभी भी गिट repository इनिशिएट करनी होती है तो क्या करना होता है, अब क्या करना है, जैसे जहाँ पे आपको जाना है तो ये git install होने के बाद जिस डायरेक्टरी में जाते हो, जैसे सपोज करो ई में हो, अब यहाँ पे आपको सॉरी डी में ही जाता है, तो यहाँ पे अगर आपको जाना है और यहाँ पे आपको गिट इनिशिएट करना है तो क्या करोगे, राइट क्लिक करो, git bash here, तो git bash पे लाइनक्स की कमांड और गिट GUI पे क्या चलेगा, ये आपका है ना। तो अब ये लाइनक्स फोल्डर के अंदर मैं Cloud Learning में हूँ, तो यहाँ पे आप सारी गिट की कमांड चला सकते हो। अब मुझे गिट इनिशिएट करना है यहाँ पे, तो गिट इनिट कर दूंगा, तो अब ये गिट इनिट हो गया। और मान लो मुझे अपनी एक repository बनानी है, कौन सी, जो मैंने Cloud Learning वाली बनाई है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, मैं यहाँ पे लोकल वाली कर सकता हूँ। कैसे करूँगा ये दिखाता हूँ। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये देखो Cloud Learning के नाम से एक मास्टर repository बन गई, ठीक है। और मैं यहाँ से जाके जिसको भी मैं क्लोन करना चाहता हूँ वो कर सकता हूँ। तो मैं जैसे github पे थे तो हम यहाँ पे अपना, आप जो भी आपकी repository है आप उसको क्लोन कर सकते हो। तो मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। यहाँ पे हमारी टेस्ट repository बनी हुई है ना, तो टेस्ट को अगर मुझे क्लोन करना है तो मुझे ये यूआरएल कॉपी किया है मैंने और इसको मुझे क्लोन करना है तो मैं git bash में गया अपना और यहाँ पे जाके git clone और जो यूआरएल है मैंने डाल दिया। तो क्या होगा, टेस्ट के नाम से एक क्लोन बन जाएगी। तो अब देखो क्या हुआ यहाँ पे, एक टेस्ट के नाम से repository बन गई, ठीक है। अभी आपको दिखाता हूँ वहाँ पे एक बन गया होगा। तो इसके बाद आप इसके अंदर जा भी सकते हो। तो यहाँ पे सी डी टेस्ट, तो देखो रीडमी फाइल थी यहाँ पे, है ना, readme dot M D file थी इस repository के अंदर, तो ये फाइल आपकी यहाँ पे आ गई। तो इस तरीके से आपकी एक repository यहाँ पे हमने क्लोन कर ली, यहाँ पे हमारा कोड हो गया। अब ये हो गया लोकल। अब इसके अंदर कोई भी आप चेंज करो और जैसे कोई भी चेंज करो और उस फाइल को जब आप कमिट कर दोगे तो वहाँ पे आपकी फ़ाइल कमिट हो जाएगी, तो मतलब यहाँ पे भी अपडेट आ जाएगा। तो हमारा पर्पज़ वैसे बेसिकली ये नहीं है कि हम इसको आ, ये चेक करें, तो इसलिए मैं कुछ कर नहीं रहा यहाँ पे। लेकिन अगर देखो तो सिंपल सी अगर गिट कमिट करते हो यहाँ पे तो ये आपका हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि इससे आप अपनी रिमोट लोकेशन को, रिमोट का जो कोड है उसको अपडेट कर सकते हो टाइम टू टाइम। और जैसे ही आप अपडेट करोगे, कभी भी पुराने वर्जन पे जाना हो तो वो भी आप इजीली जा सकते हो। यहाँ लोकल पे अलग मेंटेन हो जाएगा। और जब आप उसको कमिट कर दोगे, कमिट मतलब फाइनल चेंज कर दिया, तो कमिट कर दिया तो यहाँ पे ही अप हो जाएगा। और अगर ये आपकी आ, किसी पाइपलाइन से, जेंकिंस या कोई और पाइपलाइन से अटैच है, तो वहाँ पे कोड ट्रिगर हो जाएगा, अगर आपने लगा रखा है कि ऑटोमेटिकली ट्रिगर हो जाए नए कोड आने के बाद तो। और वैसे ही आपका नया कोड अपलोड होने के बाद नए रिसोर्सेज डिप्लॉय हो जाएंगे उस Cloud के अंदर जिसमें भी आपने किया हुआ है। तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आया होगा और इसका यूज़ समझ में आया होगा कि क्या यूज़ रहता है और कैसे फ्लिपकार्ट या अमेज़न या दूसरी इतनी बड़ी बड़ी एप्लीकेशन जो होती हैं वो सब यही कर रही होती हैं। वो ऐसा नहीं है कि वहाँ पे हर कोई मैनुअली काम कर रहा है, अब सब कुछ ऑटोमेशन पे आ गया, तो ये सब कुछ ऑटोमेटिक हो गया। तो समा हमारा जो बेसिकली कंसेप्ट था यहाँ पे, हमें ये समझना था कि गिट कैसे इंस्टॉल करते हैं और गिट का कंसेप्ट क्या है। तो मैं वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहूँगा और इसके बारे में हम यहाँ पे अपना टॉपिक जो हमें समझना था वो हम समझ गए। और ये गिट का आपका विंडो वो है windows user face interface, like आप अगर windows इंटरफेस में काम करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मेंटेन हो जाती हैं। तो देखो यहाँ पे repository मेंटेन किया हुआ है ना, तो ये दिखा रहा है कि कौन कौन से आपके, क्योंकि मैंने Cloud Learning पे कर दिया तो सारे के सारे अनस्टेज है, मतलब इनमें हमने चेंज करा नहीं है और हम चेंज करके यहाँ पे कमिट कर सकते हैं। तो ये आपका windows इंटरफेस हो गया और एक बैश इंटरफेस है, ठीक है। तो I hope अभी आपको क्लियर हो गया कि गिट कैसे इंस्टॉल करते हैं और गिट कैसे इनिशिएट करते हैं। तो जैसे ही आप इनिशिएट करते हो तो देखो एक डॉट गिट के नाम से एक फ़ाइल भी बन जाती है, ठीक है। तो ये हिडन फाइल होती है, तो यहाँ पे इसकी कुछ रिक्वायर्ड फाइल्स इंफॉर्मेशन वहाँ पे कैप्चर हो जाती है। तो I hope ये क्लियर हो गया है, आपको गिट का कंसेप्ट समझ में आ गया और कैसे इंस्टॉल करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और हम आगे देखेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में और क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। Thank you.